ओम शांति। आज 14 फरवरी 2023 के साकार मधुर महावाक्य है। आज बाबा की बहुत ही मीठी मुरली है, जिसमें बाबा बच्चों से मीठी मीठी रूह रूहान कर रहे हैं कि बाबा की याद एक्यूरेट रहे, सही याद रहे, यथार्थ याद रहे, उसके लिए क्या करना है। बाबा की सही याद क्या है? बहुत धैर्यता से, प्यार से, समझ से बाबा को याद करना, ये एक्यूरेट याद है। अगर एक्यूरेट याद है तो करंट ज़्यादा मिलती है। इसी याद से आत्मा पावन बनती है। सुबह सुबह उठकर बाबा से गुड मॉर्निंग करनी है। आँख खुलते ही बाबा को देखना है। वो खुशियों का सागर है, उसकी याद से खुशी बढ़ती जाएगी। बीती बातों को याद नहीं करना, बीती बातों को याद करके वर्तमान को खराब नहीं करना, बल्कि एक बाप की याद में रहना है। बड़े प्रेम से बाबा ने कहा कि जब समय होता है आने का तो मुझे पुकार सुनाई देने लगती है कि बच्चे बुला रहे हैं, बहुत दुखी हैं, तो मुझे तरस आता है, बेआरामी होने लगती है कि मैं जाऊं, बच्चों से मिलूं। सिवाय बाप की याद के आत्मा पावन नहीं बन सकती। बहुत ही सुंदर बातें आज बाबा ने बच्चों से शेयर की, एकाग्र होकर सुनेंगे। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, सवेरे सवेरे उठ बाबा से गुड मॉर्निंग करो, ज्ञान के चिंतन में रहो तो खुशी का पारा चढ़ा रहेगा। सवेरे सवेरे उठ बाबा से गुड मॉर्निंग करो, ज्ञान के चिंतन में रहो तो खुशी का पारा चढ़ा रहेगा। क्वेश्चन है, एक्यूरेट याद क्या है और उसकी निशानियां क्या होंगी? बड़े धैर्य, गंभीरता और समझ से बाबा को याद करना ही एक्यूरेट याद है। बड़े धैर्य, गंभीरता और समझ से बाबा को याद करना एक्यूरेट याद है। जो एक्यूरेट याद में रहते हैं उन्हें जास्ती करंट मिलती है। पापों का बोझा उतरता जाता है, आत्मा सतो प्रधान बनती जाती है, उनकी आयु भी बढ़ती जाती है, उन्हें बाबा की सर्च लाइट मिलती है। ओम शांति। बाबा कहते, मीठे बच्चे, तत्त्वम अर्थात तुम आत्माएं भी शांत स्वरूप हो। जैसे बाबा शांति सागर है, आप आत्माएं भी शांत स्वरूप हो। तुम सर्व आत्माओं का स्वधर्म है शांति। शांति धाम से फिर यहाँ आकर टाकी बनते हो। ये कर्मेंद्रियां तुम्हें मिलती हैं पार्ट बचाने के लिए। आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती है, शरीर छोटा बड़ा होता है। बाबा कहते मैं तो शरीरधारी नहीं हूँ, मुझे बच्चों से सम्मुख मिलने के लिए आना होता है। समझो जैसे बाप है, इनसे बच्चे पैदा होते हैं, तो वह बच्चा ऐसा नहीं कहेगा कि मैं परमधाम से जन्म ले माता पिता से मिलने आया हूँ। भले कोई नई आत्मा आती है किसके भी शरीर में, व कोई पुरानी आत्मा किसके शरीर में प्रवेश करती है, तो ऐसे नहीं कहेंगे कि माता पिता से मिलने आया हूँ। उनको ऑटोमेटिकली माता पिता मिल जाते हैं। यह है नई बात। बाबा कहते हैं मैं परम धाम से आकर तुम बच्चों के सम्मुख हुआ हूँ, बच्चों को फिर से नॉलेज देता हूँ, क्योंकि मैं हूँ नॉलेजफुल, ज्ञान का सागर मैं आता हूँ तुम बच्चों को पढ़ाने, राजयोग सिखाने। राजयोग सिखाने वाला भगवान है। श्री कृष्ण की आत्मा का ये ईश्वरीय पार्ट नहीं है, हर एक का पार्ट अपना, ईश्वर का पार्ट अपना है। ये ड्रामा अनुसार बना हुआ है, ये भी तुम बच्चे जानते हो। ये पुरुषोत्तम संगम युग है। इतना सिर्फ याद रहे तो भी पक्का हो जाता है कि हम सतयुग में जाने वाले हैं। जिन्हें ये युग की स्मृति रहती है कि पुरुषोत्तम संगम युग है, उन्हें बहुत खुशी रहती है कि हम सतयुग में जाने वाले हैं, पक्का भी हो जाता है। अभी संगम पर हैं, फिर जाना है अपने घर, इसलिए पावन जरूर बनना है। अंदर में बहुत खुशी होनी चाहिए। ओहो, बेहद का बाप कहते हैं, मीठे मीठे बच्चे मुझे याद करो। बेहद बाप की आवाज़ कानों में सुनाई दे, मीठे मीठे बच्चे मुझे याद करो, तो तुम सतो प्रधान बन जाएंगे, विश्व का मालिक बन जाएंगे। बाबा कितना बच्चों को प्यार करते हैं, ऐसे नहीं कि सिर्फ टीचर के रूप में पढ़ा के चले जाते हैं। ये तो बाप भी है, टीचर भी है, तुम्हें पढ़ाते भी हैं, याद की यात्रा भी सिखाते। ऐसा विश्व का मालिक बनाने वाले, पतित से पावन बनाने वाले बाप के साथ बहुत लव होना चाहिए। सवेरे सवेरे उठने से पहले पहले शिव बाबा से गुड मॉर्निंग करनी चाहिए। सभी अपने आप से पूछेंगे, आज आंख खुलते ही पहले कौन याद आया? क्या बाबा से गुड मॉर्निंग की? तुम जितना प्यार से याद करेंगे उतना खुशी में रहेंगे। बच्चों को अपने दिल से पूछना है, हम सवेरे उठकर बेहद बाप को याद करते हैं, मनुष्य भक्ति भी सवेरे करते हैं, भक्ति कितने प्यार से करते हैं, परंतु बाबा जानते कई बच्चे ध्यान से सुनेंगे, कई बच्चे दिल व जान सिक व प्रेम से याद नहीं करते। कुछ बच्चे नियम निभाने के लिए तो करते हैं, लेकिन सिक व प्रेम से दिल से याद नहीं करते। सवेरे उठ बाबा से गुड मॉर्निंग करें, ज्ञान के चिंतन में रहें तो खुशी का पारा चढ़े। बाबा से गुड मॉर्निंग नहीं करेंगे तो पापों का बोझा कैसे उतरेगा? मुख्य है ही याद, इससे तुम्हारे भविष्य के लिए बहुत भारी कमाई होती है।
याद से बहुत भारी कमाई होती है, कल्प कल्पांतर ये कमाई काम आएगी। बड़ा धैर्य, गंभीरता, समझ से याद करना है। मोटे हिसाब से भले करके कह देते हैं हम बाबा को बहुत याद करते हैं, परंतु एक्यूरेट याद करने में मेहनत है। जो बाबा को जास्ती याद करते हैं उन्हें करंट मिलती है, क्योंकि याद से याद मिल जाती है। करंट कब मिलती है? जब हम याद कर रहे हैं, बाबा तक याद पहुंच रही है, बाबा भी हमें याद कर रहे हैं, तो करंट मिलती है। योग और ज्ञान दो चीज़ें हैं। योग के सब्जेक्ट अलग है, बहुत भारी सब्जेक्ट है। योग से आत्मा सतो प्रधान बनती है, याद के बिना सतो प्रधान होना असंभव है। अच्छी रीति प्यार से बाप को याद करेंगे तो ऑटोमेटिकली करंट मिलेगी, हेल्दी बन जाएंगे। करंट से आयु भी बढ़ती है। बच्चे याद करते हैं, बाबा भी सर्च लाइट देते हैं। बाप कितना बड़ा भारी खजाना देते तुम बच्चों को, बाबा कितना भारी खजाना देते। मीठे मीठे बच्चों को ये पक्का याद रखना है, शिव बाबा हमें पढ़ाते हैं। शिव बाबा पतित पावन भी है, सदगति दाता भी है। सदगति माना स्वर्ग की राजाई देते हैं। बाबा कितना मीठा है, कितने प्यार से बच्चों को बैठ पढ़ाते हैं। बाप दादा द्वारा हमें पढ़ाते हैं। बाबा कितना मीठा है, बाप दादा द्वारा माना ब्रह्मा द्वारा हमें पढ़ाते हैं। बाबा कितना मीठा है, कितना प्यार करते हैं, कोई तकलीफ नहीं देते, सिर्फ कहते मुझे याद करो, चक्र को याद करो। बाप की याद में दिल एकदम ठहर जाना चाहिए। बाबा की याद में दिल एकदम ठहर जाना चाहिए। एक बाबा की याद सतानी चाहिए, क्योंकि बाबा से वर्षा कितना भारी मिलता है। अपने को देखना चाहिए हमारा बाबा के साथ कितना लव है, कहाँ तक हमारे में दैवी गुण है। क्योंकि तुम बच्चे कांटों से फूल बन रहे हो। जितना जितना योग में रहेंगे उतना कांटों से फूल सतो प्रधान बनते जाएंगे। फूल बन गए तो यहाँ रह नहीं सकेंगे। फूलों का बगीचा है स्वर्ग। जो बहुत कांटों को फूल बनाते हैं उन्हें सच्चा खुशबूदार फूल कहेंगे। जो बहुत कांटों को फूल बनाते उन्हें सच्चा खुशबूदार फूल कहेंगे। कभी किसी को कांटा नहीं लगाएंगे। क्रोध बड़ा कांटा है, बहुतों को दुख देते हैं। अब तुम बच्चे कांटों की दुनिया से किनारे पर आ गए, तुम संगम पर हो। जैसे माली फूलों को अलग पॉट में निकाल लेते हैं, अलग बर्तन में रख देते हैं, वैसे तुम फूलों को संगम युगी पॉट में अलग से रखा है। फिर तुम स्वर्ग में चले जाएंगे, कलयुगी कांटे भस्म हो जाएंगे। मीठे बच्चे जानते पारलौकिक बाप से हमें अविनाशी वर्षा मिलता है। जो सच्चे सच्चे बच्चे हैं, जिनका बाप दादा से पूरा प्यार है, उन्हें बहुत खुशी रहेगी। जिनका बाबा से प्यार है उन्हें बहुत खुशी रहेगी। हम विश्व का मालिक बनते हैं।
हाँ, पुरुषार्थ से विश्व का मालिक बना जाता है, सिर्फ कहने से नहीं। जो अनन्य बच्चे हैं उन्हें सदैव याद रहेगा हम अपने लिए सूर्यवंशी चंद्रवंशी राजधानी स्थापन कर रहे हैं। बाबा कहते हैं मीठे बच्चे, जितना तुम बच्चों का कल्याण करेंगे, बहुतों का कल्याण करेंगे, उतना तुम्हें उजूरा मिलेगा। बहुतों को रास्ता बताएंगे, बहुतों की आशीर्वाद मिलेगी। ज्ञान रत्नों से झोली भरकर फिर दान करना है। ज्ञान सागर तुम्हें रत्नों की थालियां भर भर के देते हैं। जो उन रत्नों का दान करते हैं वो सबको बहुत प्यारे लगते हैं। बच्चों के अंदर कितनी खुशी होनी चाहिए। सेंसिबल बच्चे जो होंगे वो कहेंगे हम बाबा से पूरा वर्षा लेंगे, एकदम चटक पड़ेंगे। बाबा से बहुत लव रहेगा, क्योंकि जानते हैं प्राण दान देने वाला बाप मिला। नॉलेज का वरदान ऐसा देते जिससे हम क्या से क्या बन जाते। नॉलेज के वरदान से हम क्या से क्या बन जाते, इनसॉल्वेंट से सॉल्वेंट बन जाते, इतना भंडारा भरपूर कर देते। जितना बाबा को याद करेंगे उतना लव रहेगा, कशिश भी होगी। सुई साफ होती है तो चुंबक की तरफ खिंच जाती है। बाप की याद से कट निकलती जाएगी। एक बाप के सिवाय कोई याद ना आए। आत्मा पे जो जंक लगी है वो उतरती जाएगी। बाबा के सिवाय कोई याद ना आए। जैसे स्त्री का पति के साथ कितना लव होता है। तुम्हारी भी सगाई हुई है ना, सगाई की खुशी कभी कम होती है क्या? शिव बाबा कहते मीठे बच्चे, तुम्हारी हमारे साथ सगाई हुई है, ब्रह्मा के साथ सगाई नहीं। सगाई पक्की हो गई फिर तो उनकी याद सतानी चाहिए। बाबा समझाते मीठे बच्चे गफलत मत करो, स्वदर्शन चक्रधारी बनो, लाइट हाउस बनो। स्वदर्शन चक्रधारी बनने की प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी, फिर तुम जैसे ज्ञान सागर हो जाएंगे। जैसे बाबा ज्ञान सागर है, आप भी मास्टर ज्ञान सागर हो जाएंगे। जैसे स्टूडेंट पढ़कर टीचर बन जाते हैं, तुम्हारा धंधा भी यही है। सबको स्वदर्शन चक्रधारी बनाओ, तब चक्रवर्ती राजा बनेंगे। इसलिए बाबा सदा बच्चों से पूछते, बच्चे स्वदर्शन चक्रधारी होकर बैठे हो? बाबा बात कर रहे हैं, बच्चे स्वदर्शन चक्रधारी होकर बैठे हो। बाबा भी स्वदर्शन चक्रधारी है। बाबा आए हैं तुम बच्चों को वापस ले जाने। तुम बच्चों बिगर हमें भी जैसे बेआरामी हो जाती है। जब बाबा समय होता है तो बेआरामी हो जाती है, बस अब मैं जाऊं। बाबा को संकल्प आता है अब मैं बच्चों के पास जाऊं, बच्चे बहुत पुकार रहे हैं, बहुत दुखी हैं, बहुत तरस पड़ता है।
अब तुम बच्चों को चलना है वापस घर, फिर वहाँ से तुम आपे ही चले जाएंगे सुखधाम। वहाँ मैं तुम्हारा साथी नहीं बनूंगा। अपनी अवस्था के अनुसार तुम्हारी आत्मा चली जाएगी। तुम बच्चों को नशा रहना चाहिए, हम रूहानी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, हम गॉडली स्टूडेंट हैं, हम मनुष्य से देवता विश्व का मालिक बनने के लिए पढ़ रहे हैं। इससे हम सारी डिग्री पा लेते हैं। हेल्थ की एजुकेशन भी पढ़ते हैं, करेक्टर सुधारने की भी नॉलेज पढ़ते हैं। यहाँ पर हेल्थ की एजुकेशन भी ले रहे हैं, साथ साथ करेक्टर सुधारने की भी नॉलेज ले रहे हैं। Health ministry, food ministry, land ministry, building ministry सब इसमें आ जाता है। तुम बहुत बड़े खजांची भी हो, बहुत बड़ा ट्रेजर आपके पास है। तुम्हारे जैसा अमूल्य खजाना किसी के पास नहीं हो सकता। ऐसे से तुम बच्चों को विचार सागर मंथन कर रूहानी नशे में रहना चाहिए। मीठे मीठे बच्चों को बाबा बैठ समझाते। जब कोई सभा में भाषण करते हो या किसको समझाते हो तो घड़ी घड़ी बोलो, अपने को आत्मा समझ, परम पिता परमात्मा को याद करो। इस याद से विकर्म विनाश होंगे, तुम पावन बन जाएंगे। घड़ी घड़ी याद दिलाना है, परंतु ये भी तुम कह सक तब कह सकेंगे जब खुद याद में रहेंगे। दूसरों को कब याद दिला सकते हैं? जब खुद याद में रहेंगे। इस बात की बच्चों में बहुत कमजोरी है। याद में रहेंगे तब दूसरों को समझाने का असर होगा। तुम्हारा बोलना जास्ती नहीं होना चाहिए। आत्म अभिमानी हो, थोड़ा भी समझाएंगे तो तीर भी लगेगा। बाबा कहते बच्चे बीती सो बीती, अब पहले अपने को सुधारो। खुद याद नहीं करेंगे, दूसरों को कहते रहेंगे तो वो ठगी यहाँ चल ना सके, अंदर दिल खाती रहेगी। बाबा के साथ पूरा लव नहीं है तो श्रीमत पर चलते नहीं। बेहद बाप जैसी शिक्षा तो और कोई दे ना सके। बाबा कहते मीठे बच्चे, इस पुरानी दुनिया को भूल जाओ, पिछाड़ी में सब भूल जाना है। बुद्धि लग जाती है अपने शांति धाम सुख धाम में। बाबा को याद करते करते बाबा के पास चले जाना है। पतित आत्मा तो जा ना सके, वो है ही पावन आत्माओं का घर। ये शरीर पांच तत्वों से बना है, तो पांच तत्व यहाँ रहने के लिए खींचते हैं, क्योंकि आत्मा ने इस जैसे कि प्रॉपर्टी ली हुई है, इसलिए शरीर में ममत्व हो गया है। अब इससे ममत्व निकाल अपने घर जाना है। वहाँ तो ये पांच तत्व है नहीं, जब घर जाएंगे वहाँ तो ये पांच तत्व है नहीं। सतयुग में भी शरीर योग बल से बनता है, सतो प्रधान प्रकृति होती है, इसलिए खींचती है। सतो प्रधान प्रकृति होती है तो वो पवित्र प्रवृत्ति है, दुख नहीं होता है।
ये बड़ी महीन बातें हैं। यहाँ पांच तत्वों का बल आत्मा को खींचता है, इसलिए शरीर छोड़ने की दिल नहीं होती। नहीं तो इसमें तो और ही खुश होना चाहिए। पावन बनकर शरीर हम ऐसे छोड़ेंगे जैसे मक्खन से बाल। तो शरीर से सब चीज़ों से ममत्व एकदम मिटा देना, अपने शरीर से सब तत्वों से ममत्व मिटा देना, इससे हमारा कोई कनेक्शन नहीं। बस हम जाते हैं बाबा के पास। इस दुनिया में अपना बैग बैगेज तैयार कर पहले से ही भेज दिया है, साथ में तो चल ना सके, बाकी आत्माओं को जाना है। शरीर को यहाँ छोड़ देना है। बाबा ने नए शरीर का साक्षात्कार करा दिया, हीरे जवाहरात के महल मिल जाएंगे। ऐसे सुखधाम में जाने की मेहनत करनी चाहिए, थकना नहीं चाहिए। दिन रात बहुत कमाई जमा करनी है। इसलिए बाबा कहते बच्चे नींद को जीतने वाले बनो, माँ एकम याद करो तो विचार सागर मंथन करते करते ऊंच पद पाएंगे। ड्रामा के राज को बुद्धि में रखने से बुद्धि एकदम शीतल हो जाती है। जिन्हें ड्रामा की स्मृति है उनकी बुद्धि एकदम शीतल हो जाती है। जो महारथी बच्चे होंगे कभी हिलेंगे नहीं। शिव बाबा को याद करेंगे तो वो संभाल भी करेंगे। अंडरलाइन कर लेंगे ये बात। बाबा को याद करेंगे तो बाबा संभाल भी करेंगे। बाबा तुम बच्चों को दुख से छुड़ाकर शांति का दान देते हैं, तुम्हें भी शांति का दान देना है। तुम्हारी ये बेहद की शांति योग बल दूसरों को एकदम शांत कर देगी। झट मालूम पड़ जाएगा ये हमारे घर का है या नहीं। आत्मा को झट कशिश होगी ये मेरा बाबा है। आत्मा को झट अंदर से कशिश होगी ये मेरा बाबा है। नब्ज भी देखनी होती है, बाप की याद मेरा देखो ये आत्मा हमारे कुल की है। अगर होगी तो एकदम शांत हो जाएगी। जो इस कुल के होंगे उनको इन बातों में बहुत रस मिलेगा। जो इस कुल के होंगे उन्हें बाबा की बातें सुनकर अच्छा लगेगा, बहुत रस मिलेगा। जो इस कुल के होंगे उन्हें इन बातों में रस बैठेगा। बच्चे याद करते हैं तो बाबा भी प्यार करते हैं। आत्मा को प्यार किया जाता है। ये भी जानते हैं जिन्होंने बहुत भक्ति की है वो जास्ती पढ़ेंगे, उनके चेहरे से मालूम पड़ता जाएगा बाबा से कितना प्यार है। चेहरे से पता चल जाएगा बाबा से कितना प्यार है। आत्मा बाप को देखती है, बाप हम आत्माओं को पढ़ा रहे हैं। बाप भी समझते हैं इतनी छोटी बिंदी को मैं पढ़ाता हूँ। आत्मा अति सूक्ष्म ज्योति बिंदु है। बाबा भी समझते हैं मैं छोटी सी बिंदी को पढ़ाता हूँ, आगे चल तुम्हारी वो अवस्था हो जाएगी। समझेंगे हम भाई भाई को पढ़ाते हैं। शक्ल बहन की होते भी दृष्टि आत्मा की तरफ जाए। प्रैक्टिस करेंगे हम सब, शरीर भाई का हो बहन का हो, लेकिन हम मस्तक में आत्मा को देखेंगे, आत्मा पर दृष्टि जाए, शरीर पर दृष्टि बिल्कुल ना जाए। इसमें बड़ी मेहनत है, ये बड़ी महीन बातें हैं, बड़ी ऊंची पढ़ाई है।
वजन करो, इस पढ़ाई की तरफ बहुत भारी हो जाएगा। बहुत ऊंची पढ़ाई है ये, पढ़ाई हमें क्या से क्या बनाती है। वजन करो, इस पढ़ाई की तरफ बहुत भारी हो जाएगा। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, पहली पॉइंट है, बीती सो बीती कर पहले अपने को सुधारना है, आत्म अभिमानी रहने की मेहनत करनी है, जास्ती बोलना नहीं है। अपनी झोली ज्ञान रत्नों से भरकर उनका दान कर बहुतों के कल्याण के निमित्त बनना है। पहले अपनी झोली ज्ञान रत्नों से भरकर उनका दान कर बहुतों के कल्याण के निमित्त बनना है, सबका प्यारा बनना है, अपार खुशी में रहना है। बहुत सुंदर वरदान। कर्म क्षेत्र पर कमल फूल समान रहते हुए माया की कीचड़ से सेफ रहने वाले कर्म योगी भव। कर्म क्षेत्र पर कमल पुष्प समान रहते हुए माया की कीचड़ से सेफ रहने वाले कर्म योगी भव। कर्म योगी को दूसरे शब्दों में कमल पुष्प कहा जाता है। कर्म योगी अर्थात कर्म और योग दोनों कंबाइंड हो, किसी भी कर्म का बोझ अनुभव ना हो, किसी भी प्रकार का कीचड़ अर्थात माया का वाइब्रेशन टच ना करे। आत्मा की कमजोरी से माया को जन्म मिलता है। कमजोरी को समाप्त करने का साधन रोज की मुरली है। ये शक्तिशाली ताजा भोजन है। मिल रहा है ना रोज बाबा की मुरली हम सब आत्माओं के लिए भोजन है, ताजा भोजन है। मनन शक्ति द्वारा इस भोजन को हजम कर लो तो माया की कीचड़ से सेफ हो जाएंगे। मनन शक्ति से इस भोजन को हजम कर लो, माया की कीचड़ से सेफ हो जाएंगे। स्लोगन है, सफलता की चाबी द्वारा सर्व खजानों को सफल करना ही महादानी बनना है। सफलता की चाबी द्वारा सर्व खजानों को सफल करना ही महादानी बनना है। करेंगे आज हम अभ्यास, मैं कर्म योगी आत्मा हूँ।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञान मोती।